राधे राधे दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। Annapurna kitchen tips में आप लोगों का स्वागत है। आइए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। ये देखिए मूली है। मूली तो हर घर में आती है सलाद के लिए, पर लोग क्या करते हैं, इस तरह से इसको तोड़ के और इसके पत्ते को फेंक देते हैं। इसकी देखिए बहुत अच्छी रेसिपी बनाने जा रही हूँ। हेल्दी और टेस्टी भी होती है। मूली बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। उसकी पत्ते और भी हरी सब्जियाँ बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो इसको फेंके ना, इसको देखिए तोड़ के पत्ता को इस तरह से इसको डंठल को फेंक देना है, सिर्फ पत्ता पत्ता इस तरह से निकाल लेना है। एक बार जब इस तरह से बना लेंगे तो कभी भी मूली के पत्ते को नहीं फेंकेंगे आप। आ, सारे पत्ते को अच्छे अच्छे जो पत्ते हैं उसको इस तरह से निकाल लेंगे, डंठल को अलग कर देंगे। बहुत ही अच्छा लगता है। इसकी भुजिया बनाऊंगी, साग नहीं बना रही हूँ। ऐसे तो साग भी इसका बनता है, आ, किसी चीज़ में पालक में या चौलाई में मिक्स कर देंगे तो अच्छी साग होती है, पर इसमें पानी नहीं डालना है। इसकी भुजिया बनाऊंगी, बहुत ही टेस्टी लगती है। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। इसको अच्छे से पत्ता पत्ता तोड़ के और इसको धुल लेंगे। काटने के बाद नहीं धुलना है और वही बहुत ही छोटा छोटा पतला पतला काटना है, इसको मोटा नहीं काटना है। ये देखिए इस तरह से काट रही हूँ, इसी तरह से इसको कट करना है। मूली के पत्ते को इसी तरह से कट करना है। मोटा काटेंगे तो अच्छा नहीं होगा। देखिए कट कर लिए हैं। फिर आलू को भी कट कर लिए हैं, जिस तरह से भुजिया बनाते हैं आलू। और ये लहसुन है, प्याज है और हरी मिर्च है। कढ़ाई में तेल डाल देंगे और गरम हो गया है। उसके बाद जीरा से तड़का देने के बाद लहसुन मिर्चा, लहसुन मिर्चा और प्याज से तड़का दे के ब्राउन होने तक, इसके बाद आलू डाल देंगे। दो मिनट तक आलू को तलेंगे पहले। इस तरह की भुजिया बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखिए आलू मैं पहले ही कट करके रख दी थी, इसकी वीडियो नहीं बनाई हूँ, बहुत लंबा हो जाता है तो लोगों की दिक्कत होती है देखने में, तो इसलिए आलू को भुजिया जिस तरह कट करते हैं उसी तरह पतला पतला कट करना है। ये देखिए इस तरह से आलू भून चुका है दो मिनट तक। ये मूली के पत्ता जो कट किए थे इसको अब डाल देंगे।
इसमें बहुत कुछ नहीं डालना है मसाला वगैरह। ये सिंपल सा भुजिया हेल्दी टेस्टी होता है, इसको कोई भी खा सकता है। बच्चों के लंच में भी बना सकते हैं पराठा भुजिया, पूड़ी भुजिया, सभी लोग पसंद से खाएँगे, हेल्दी भी हो जाएगा और टेस्टी भी। ये देखिए, इसको इसी तरह से भूनना है, इसको ढकेंगे नहीं, ढकेंगे तो पानी बहुत ज़्यादा छोड़ने लगेगा। तो इसको कुरकुरी भूनना है, तभी टेस्टी लगता है। ये देखिए, इस तरह से ये भून चुका है। अभी दो तीन मिनट और भूनेंगे इसको। ये देखिए, मेरा भुजिया बनकर तैयार हो गया है, मूली और आलू का भुजिया। दोस्तों, एक बार आप लोग भी बनाइएगा और खाइएगा, खा के कमेंट में बताइएगा कि ये रेसिपी कैसा लगा। अच्छा लगेगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद। अब आगे के।